नमस्कार, देखिए बिहार में ekyc को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। जब से सरकार ने नया नियम जो बनाया है, नया कानून जो लाया है एक जुलाई से, उसके बाद से सभी के सभी नियम जो है बदल गया है। उसी को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट है जो आप सबके लिए जानना जरूरी है। देखिए कुछ राज्य ऐसा है, सरकार ने इस नियम में ये भी लिखा है कि बारह राज्य ऐसा है कि इस बारह राज्य में अगर आप रह रहे हैं तो वहाँ पर आप ekyc नहीं बना सकते हैं। ये बारह राज्य को छोड़कर आप कहीं पर भी रह रहे हैं भारत में तो वहाँ पर आप ई ekyc वहीं से ही बनवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि ekyc को जो प्रक्रिया है जो सरकार ने बनाया है उसको कैसे बनाना है और ये बारह राज्य कौन कौन सा है, क्या पैसा लगेगा, आधार कार्ड को कैसे लिंक करना है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि वो बारह राज्य कौन सा है जहां पर आप ekyc नहीं बना सकते हैं और कैसे बनाना है, ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देखेंगे। ऑफिशियल नोटिस की जो सरकार ने दिया है उस पर हम आते हैं पहले। तो ये सरकार ने जो नियम बनाया है ये ऑफिशियल नोटिस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग ने इस नोटिस को जारी किया है। राशन कार्ड के लिए ekyc और ekyc आधार सीडिंग हेतु, ठीक है, महत्वपूर्ण सूचना है जो ये सरकार ने दिया है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि तीनों खंड क्या-क्या है जिसमें सरकार ने ekyc का रूल को जो बनाया है उसको हम देखेंगे। पहले आप यहाँ देख सकते हैं पहले नंबर पर, ये पहले नंबर पर कि भारत सरकार से प्राप्त निर्देश एवं माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली से दायर वाद में प्राप्त आदेश के आलोक में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम अंतर्गत राशन अधिक आधार कार्ड कार्डधारियों के सभी सदस्यों को ekyc आधार सीडिंग कराया जाना है। ये जो आपने पहले नंबर पर जो देखा है यहाँ पर लिखा है। दूसरे नंबर पर यहाँ लिखा है कि राज्य के सभी राशन कार्डधारियों को सूचित किया जाता है कि वे राज्य के अंतर्गत किसी भी जन वितरण प्रणाली दुकान पर दुकान पर संधारित ई पास यंत्र के माध्यम से निःशुल्क ekyc आधार सीडिंग करा सकते हैं। दूसरे राज्य में आप ekyc आप कराना चाहते हैं तो वो कौन सा राज्य है जहां पर आप नहीं करा सकते हैं उसको भी हम देख लेते हैं तीसरे नंबर पर। साथ ही साथ राज्य के वैसे राशन कार्ड हम आएंगे, कंक्लूजन में आएंगे आपकी इस वीडियो में। तो यहाँ पर आप देख देख सकते हैं कि तीसरे नंबर पर कि राज्य के वैसे राशन कार्ड धारियों जो अपनी आजीविका अन्य राज्यों अन्य राज्य कारणों से राज्य से बाहर इन बारह राज्य केंद्र शासित, यहाँ पर आप देख देख लीजिए, केंद्र शासित प्रदेश एवं गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक, उड़ीसा, पुडुचेरी, राजस्थान, तमिलनाडु, तेलंगाना, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल को छोड़कर ये जो बारह राज्य जो बताया है मैंने, इसको छोड़कर, ठीक है, निवास कर रहे हैं, वे भी उक्त राज्य में ही अपनी नज़दीकी उन वितरण प्रणाली विक्रेता के पास जाकर e K Y C Aadhaar card seeding करा सकते हैं। यानी सरकार इसमें, इस नोटिस में ये कहना चाह रही है कि ये बारह राज्य में अगर आप रह रहे हैं तो इसको छोड़कर इसको छोड़कर आप कहीं पर भी भारत में रह रहे हैं, वहीं से, वहीं पर जहाँ पर आप काम करते हैं <clears throat> वहीं पर आपको ये आप अपना ई के वाई सी करा सकते हैं, ये बारह राज्य को छोड़कर। ये सबसे बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है जो आप सबके लिए था। आप देख लीजिए कि आप किस राज्य में हैं, आप जिस राज्य में रहते हैं, ये बारह राज्य में अगर आप नहीं हैं, ये जो बारह राज्य सरकार ने नोटिस में दिया है, अगर आप यहाँ नहीं हैं, दूसरी जगह हैं, तो आप ई के वाई सी वहीं से करा सकते हैं। अगर ई के वाई सी जो आप करा रहे हैं, अगर इस राज्य में आप रह रहे हैं, ये जो पश्चिम बंगाल, राजस्थान, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कर्नाटक, झारखंड, अगर इस राज्य में आप रह रहे हैं तो फिर तो आपको अपने घर आना पड़ेगा। आप अपने घर आकर, बिहार ही आकर आपको ई के वाई सी कराना पड़ेगा। ये सबसे महत्वपूर्ण सूचना है।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि ई के वाई सी का जो डॉक्यूमेंट आपको प्रोवाइड करना है, जब आप ई के वाई सी करेंगे तो कौन कौन सा दस्तावेज आपको देना पड़ेगा, उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है।
आपको कैसा लगा ये सूचना? अच्छा हाँ।
तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। आपको कैसा वीडियो लगा उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं और कोई प्रश्न है तो भी आप पूछ सकते हैं हमसे।